ELP exam date को लेकर दोस्तों इस वीडियों बात करने वाले हैं expected date की बात करेंगे साथ ही साथ यहाँ पर आने वाली जो और और भरतियां है group D हो गई वो कब तक आने के chances है साथ ही साथ यहाँ पर जो NTPC हो गया technician हो गया, ELP हो गया, RPF हो गया इन सबी भरतियों पर आने बात करेंगे आखिर इसकी इन सब की भरति कब तक आएगी परिक्षा कब तक होगी हम ELP दोस्तों परिक्षा की बात करेंगे आखिर संभावित कब तक तितिया सकती है और कब तक expected है दोस्तों चैनल पर नए होंगे तो subscribe कर लो प्रेस कर लो आपको पता है इस चैनल पर हम अरेलवे की भरति होती है पर नौटिस होती है सब कुछ हम इस वीडियो वीडियो के मादम से आपसे हम रूबरू होते है तो आप लोग जोस्तों चैनल को subscribe जरू कर लिजिए ताकि आपको आने वाली अगली वीडियो मिल सकेगी दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर की एक्जाम को ले करके परिक्षा को ले करके आपको पता है दोस्तों की जो भरति हमारी थी कितनी थी 5000 थी दोस्तो 5000 से बढ़ा करके 18000 कर दी गई है मतलब कि समझलों दोस्ते हाँ पर 300% का इजाफ़ा हुआ है 300% का इजाफ़ा हुआ है और इस भरतिम दोस्ते हाँ पर लगभग लगभग जितने भी छातर थे जिन जिन लोगना अपलाई किया था उनको ही मौका दिया गया है लगबग नहीं 100% उनको ही मौका दिया गया है बागी अधर को मौका नहीं दिया गया है क्योंकि टेक्निसियन में आपने देखा होगा जो 9000 भरती थी इसको कर दिया गया 14 290 और इसको दूस्तों इसमें फिर से आवज़न करने का मौका दे दिया गया तो इस से कहीं ने कहीं लास हुआ है उन छात्रों का जिन लोगों ने पहले अपले गया था तो कहीं ने कहीं आपर ELP भरती में सबको फायदा ही फायदा है क्योंकि दुबारा वेबसाइट नहीं खोली गई जो जितने इच्छात रहते उतने ही हैं बागे सीटे बढ़ा दी गई हैं तो कुल मिला करके जो यहाँ पर नंबर आप दो फायट कंडिडेट हैं जो फायट करेंगे उनकी संख्या कम होगी क्योंकि सीटे बढ़ गई तो दोस्तों बात करते हैं आखिर कब तक एक सेप्टेंबर में परिक्षा किसी हाल में नहीं होने वाली है ठीक है अक्टूबर में परिक्षा दोस्तों आपकी अक्टूबर के मीड तक हो सकती है वो भी प्री की बात में कर रहा हूं ठीक है अक्टूबर के मीड तक 15 से 20 अक्टूबर तक आपकी परिक्षा प्री हो सकती है और इसके रिए जो है आप देख सकते हैं हाँ पर TCS हायर करती है आपको पता ही है NTPC परिक्षा हो गई रेलेवेट टेकनिसियन हो गई या फिर LP हो गई online TCS जो है एजेंसी बनती है ठीक है तो दोस्ते हैं पर TCS अगर एक्जाम करा रही है तो TCS देखो आपर इंगेज है 9 सितंबर से लेकरके 26 सितंबर तक इंगेज है मतलब देख सकते हैं हाँ एक से लेकरके आठ तरीक तक जो है इनके पास्टाइम है अगर यह चाहेंगे तो एक से आठ करा सकते हैं लेकिन दोस्तो अभी यह डेट बढ़ाई गई है तो यह संभाव नहीं है अभी इ दिवस्त करने में समय लगता है कि सब कुछ इतना आसान नहीं होता तो आप मान सकते हैं दोस्तो सेप्टमबर में तो मुस्किल है अक्टूबर में भाई देखो वही चांसे हैं 15 से 20 अक्टूबर के असपास क्योंकि उसमें लगएगा अड्मिट कार्ड बनाना सेटिंग प मुस्किल है ठीक है क्योंकि इसके पहले दोस्तों बहुत लोगों ने देखी रेलेवे का जो नोटिफिकेशन उसमें क्या कहा गया था कि बिटमें जून से अगस्त में हम परिक्षा करा देंगे ठीक नहीं आप देख सकते हैं यह कलेंडर उसका फेल हुआ है और यह कोई मत है और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेलेवे को प्रेस कीजिए अपडेट जो भी आएगी हम आपको जरूर बताएंगे बिल्कुल कम्प्लीट अपडेट के साथ जहन